हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ गेहूं के आटे से बनकर तैयार हो जाने वाले बहुत ही क्रिस्पी करारे अंदर से खास्ता biscuit की recipe, जिसे आप महीनों तक स्टोर करके खा सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर इस तरीके के एक बड़े बर्तन ले लेंगे और एक कटोरी ले लेंगे मेजरमेंट के लिए। उसी कटोरी से अब हम दो कटोरी के करीब गेहूँ के आटा ले लेंगे और आधा कटोरी के करीब सूजी ले लेंगे। जिस कटोरी से हमने गेहूं के आटा लिया है उसी कटोरी से सूजी भी ले लेंगे। इन दोनों को हम स्टेनर की सहायता से छान लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे आधा कटोरी से थोड़ा कम नारियल का बुरादा। उसके बाद इसमें डाल देंगे एक कटोरी के करीब पीसी हुई चीनी। तो यहाँ पर जिस कटोरी से हमने गेहूं का आटा लिया था उसी कटोरी से सभी इंग्रेडिएंट्स को हम लेंगे और दो पिंच नमक डाल देंगे और एक चम्मच के करीब सफ़ेद तिल डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर गेहूं के आटा से biscuit बना रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर मैदा भी ले सकते हैं। और सूजी डालने से biscuit बहुत ही क्रिस्पी करारा बनकर तैयार होते हैं। नारियल का बुरादा बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालिए, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इस तरीके के एक चम्मच लेंगे और इसी चम्मच से चार चम्मच के करीब इसमें घी डाल देंगे। तो यहाँ पर घी को ध्यान से ही डालनी है, घी नहीं ज़्यादा होनी चाहिए नहीं कम होनी चाहिए। अगर ज़्यादा घी डाल देंगे biscuit तेल में फ्राई करते समय biscuit टूटने लगेंगे। अगर कम घी डाल देंगे तो biscuit उतना अच्छा बनकर तैयार नहीं होगा, खाने में अच्छा नहीं लगेगा, पूरी टाइट बनकर तैयार होगा। तो इसीलिए घी थोड़ा ध्यान से ही डालेंगे। तो यहाँ पर घी के जगह पर आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन घी से बहुत ही टेस्टी biscuit बनकर तैयार होते हैं। घी डालकर इसको अच्छे से हाथों से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसे मैं गेहूं के आटा से बनाकर तैयार कर रही हूँ। ये बहुत ही हेल्दी भी है और इसे आप अपने बच्चों को टिफिन के लिए भी बना सकते हैं और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्द बन भी जाती है। तो यहाँ पर देखिए, इसी तरीके से आटा को मसल लेनी है ताकि मोयन आटा में अच्छे से लगे। इस तरीके से आटा मुट्ठी में बंधने लगे तो ये समझ जाइएगा मोयन अच्छे से आटा में लग गया है, एकदम परफेक्ट मोयन गया है आटा में और biscuit भी बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा। अब हम आटा को डो लगा लेंगे। तो यहाँ पर जिस कटोरी से हमने आटा लिया था उसी कटोरी में हम आधा कटोरी के करीब पानी ले लिया है। अब हम चम्मच की सहायता से थोड़ा-थोड़ा पानी आटा में डालेंगे और टाइट डो लगाकर तैयार करेंगे। सभी पानी हम एक ही बार नहीं डालेंगे क्योंकि इतना ज़्यादा पानी इसमें नहीं लगेगा। थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे चम्मच से और इसी तरीके से मिलाते जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, हमने आटा को गूंथ लिया है। इसी तरीके से आटा को डो लगा लेनी है। आटा के डो यहाँ पर टाइट ही लगानी है, सॉफ्ट नहीं लगानी है। आटा का डो अगर सॉफ्ट लगाएंगे तो biscuit उतना अच्छा नहीं बनेगा, पूरे टाइट बनकर तैयार होगा। तो हमने यहाँ पर जितना पानी लिया था आटा को गूंथने के लिए उसमें से आधा ही पानी यूज हुआ है। पानी बहुत ही कम लगती है तो इसीलिए थोड़ा-थोड़ा करके ही इसमें पानी डालिएगा।
अब हम इसे बेल लेंगे। इसी तरीके से हाथों से दबाते हुए इसको हम फैला लेंगे पहले। इस तरीके से हाथों से दबाने से इसमें क्रैक्स बहुत ज़्यादा आएगा, तो इसी तरीके से हाथों से हम इसको जोड़ देंगे, फिर से बेलेंगे, फिर से क्रैक्स आएगा, जोड़ देंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसानी से बन जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती है इसे बनाने में, थोड़ा टाइम लगते हैं इसे बेलने में। इसी तरीके से बेलते जाएंगे और क्रैक्स आएगा तो इसी तरीके से हाथों से दबा देंगे। हमने इसे बेलकर तैयार कर लिया है। चलिए अब चलते हैं इसे काट लेते हैं। तो इसे आप अपने मनपसंद शेप में काट सकते हैं। तो पहले हम इस तरीके से चारों साइड से काट कर निकाल देंगे। उसके बाद इस तरीके से फिर से बीच में तीन भाग में डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छा से ये कट गया है। अब इसे हम अपने मनपसंद शेप में काट लेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा से हमने काजू कतली के शेप में काट लिया है और थोड़ा सा biscuit के शेप में काट लिया है। और छोटा बड़ा अपने हिसाब से आप काट सकते हैं इसे। सभी को हम इसी तरीके से काट लेंगे। तो यहाँ पर सभी को हमने काट कर तैयार कर लिया है। और अगर आप चाहते हो तो इसके ऊपर से अपने हिसाब से इसमें डिज़ाइन भी दे सकते हैं। इस तरीके के चम्मच लेंगे और ऊपर से इस तरीके से दबा देंगे तो ये डिज़ाइन बन जाएगा। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं डिज़ाइन। इस तरीके से चाकू से भी काट कर इस तरीके से डिज़ाइन बना सकते हो, इससे भी बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बनती है। ऊपर से बस थोड़ा थोड़ा कट लगा देंगे। देखिए कितना अच्छा ये भी बन गया। नहीं तो इस तरीके के एक टिफ़िन बॉक्स का कवर लेंगे और इस तरीके से कट कट कर देंगे, इससे भी बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बनती है। आपको जैसा पसंद हो उस हिसाब से आप इसमें डिज़ाइन बना सकते हैं, नहीं तो आप बिना डिज़ाइन के भी इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर सभी को हमने बनाकर तैयार कर लिया है और आप इसका थिकनेस देख सकते हैं। इससे ज़्यादा मोटा नहीं बनानी है और इससे ज़्यादा पतला भी नहीं बनानी है। मोटा बनाएंगे तो अंदर तक अच्छे से पकेंगे नहीं और पतला बनाएंगे तो ये टूटने लगेंगे। तो सेम इसी तरीके से सभी biscuit को बना लेनी है। अब चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। इसे फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पर पैन में तेल को मीडियम गरम कर लिया है। तो ध्यान रखिएगा इसे फ्राई करने के लिए तेल को मीडियम गरम ही करनी है। सभी biscuit को अब हम तेल में डाल देंगे। अब biscuit को डालकर थोड़ी देर सिकने देंगे। उसके बाद इसको हम एक चम्मच की सहायता से अलट पलट देंगे। यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम किया हो। इसी तरीके से अलटते पलटते biscuit को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से biscuit को अलटते पलटते ध्यान से ही अलट पलट करेंगे, नहीं तो ये टूटने लगेंगे। ये अभी बहुत ही सॉफ्ट है। biscuit आधा सिक जाने के बाद अब हम फ्लेम को लो कर देंगे, तभी biscuit अंदर तक अच्छे से फ्राई होगा। इसे फ्राई करने में लगभग पाँच से छः मिनट का समय लग गया है और biscuit बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक स्टेनर में। सभी biscuit को हम निकाल लेंगे और इसे ठंडी होने के लिए साइड में रख देंगे और बाकी का biscuit हम सेम तरीके से तल लेंगे। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे और इसी तरीके से अलटते पलटते सभी biscuit को हम फ्राई कर लेंगे।
ये भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इसे अभी हम निकाल लेंगे एक स्टेनर में। सभी को निकाल कर इसे ठंडी होने के लिए साइड में रख देंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये biscuit हमारा ठंडी हो गई है और biscuit बहुत ही क्रिस्पी करारा खस्ता बनकर तैयार हुआ है। चलिए इसे तोड़कर दिखाती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना अच्छा से अंदर तक फ्राई हो गया है और कितना खस्ता बनकर तैयार हुआ है। दूसरा भी तोड़कर दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आप इसे एक बार बनाकर एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके महीनों तक खा सकते हैं और इसे आप चाय के साथ खाइए और छोटी मोटी भूख में खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और हेल्दी भी है। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आप सबको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छे लगे होंगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।